Earth education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग YUKti PUBLICATION का घटना चक्र सीरीज का भूगोल का चैप्टर चार पढ़ेंगे, भारत की नदियों के बारे में। काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है ये, तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। भारत में नदी क्षेत्र की बात करें तो हिमालय क्षेत्र से निकलने वाली नदियों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है। भारत में जो नदियों का जो हिमालय से निकलने वाली नदियों की बात की जाए तो तीन श्रेणियों में बांटा गया है, गंगा नदी तंत्र, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र और तीसरा जो है सिंधु नदी तंत्र। तो आइए हम लोग एक एक करके पढ़ते हैं। सिंधु नदी तंत्र की बात की जाए, सिंधु नदी तंत्र की बात की जाए तो सबसे पहले सिंधु का जो, सॉरी थोड़ा सा अब ठीक है, सिंधु नदी कहाँ से निकलती है? सिंधु नदी का जो उद्गम स्थल है वो तिब्बत है। कहाँ है? तिब्बत से है। मानसरोवर झील के पास तिब्बत से सिंधु नदी का उद्गम स्थल होती है। सिंधु सिंधु नदी की अगर कुल लंबाई की बात की जाए तो उनतीस सौ किलोमीटर है। अगर सिंधु नदी की भारत में कितनी लंबाई है तो ये ग्यारह सौ चौदह किलोमीटर ही है, जबकि इसकी पूरी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास तथा सतलज किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो यह है सिंधु नदी की। सिंधु नदी की सहायक नदियों में से झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज नदियां हैं। सिंधु नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? सिंधु नदी को तिब्बत में सिंगी, खम्बन या लायंस माउथ के नाम से भी जाना जाता है। सिंधु नदी द्वारा निर्मित सबसे गहरे खड्ड महाखड्ड का नाम गिलगित है, जिसकी गहराई जो है बावन सौ मीटर है। झेलम नदी का उद्गम स्थल का नाम क्या है? तो बेरीनाग। बेरीनाग से झेलम नदी का उद्गम स्थल है। कश्मीर में सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? तो कश्मीर की सबसे महत्वपूर्ण नदी जो है झेलम है, जिसका की उद्गम स्थल बेरीनाग है। चिनाब नदी को हिमालय सॉरी चिनाब नदी को हिमाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? तो चंद्रभागा। चिनाब नदी को हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। रावी नदी कहाँ से निकलती है? तो रावी नदी जो है रोहतांग दर्रे के पास से निकलती है। रावी नदी को किन अन्य नामों से जाना जाता है?
तो रावी नदी का अन्य नाम जो है पुरुषनी या इरावती के नाम से भी रावी नदी को जाना जाता है, जिसका उद्गम स्थल रोहतांग दर्रे के पास से है। ब्यास नदी कहाँ से निकलती है? तो ब्यास नदी जो है ब्यास कुंड से निकलती है। ब्यास नदी को किन अन्य नामों से जाना जाता है? बिपाशा या अर्गिकिया। बिपाशा या अर्गिकिया के नाम से ब्यास नदी को जाना जाता है। सतलज नदी कहाँ से निकलती है? तो सतलज नदी का जो उद्गम स्थल है राक्षस ताल झील से होती है, जो कि तिब्बत में पड़ता है। निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? याद रखिएगा, यहाँ देखिए ध्यान से क्वेश्चन को पहले पढ़िएगा। भारत में नहीं है उद्गम स्थल किन नदियों का भारत में नहीं है? तो चिनाब का बिल्कुल है, ब्यास का भी है, रावी का भी है, लेकिन सतलज का जो है उद्गम स्थल राक्षस ताल झील जो कि तिब्बत में पड़ता है, इसका उद्गम स्थल भारत में नहीं है। तो इस प्रकार से इसका आंसर जो हो जाएगा सतलज नदी। आइए इसकी व्याख्या हम लोग देख लेते हैं। सतलज नदी का उद्गम स्थल तिब्बत के कैलाश पर्वत मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल झील से होती है। यह पश्चिम और दक्षिण पश्चिम में प्रवाहित होते हुए सिपकिला दर्रे अर्थात हिमाचल प्रदेश से प्रवेश कर जाती है। भारत की निम्नलिखित नदियों में कौन हिमाचल की सभी श्रेणियां को काटती है? तो भारत की जो है कौन सी नदी है जो हिमाचल की सभी श्रेणियां को काटती है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सतलज नदी। आगे का हम लोग देखते हैं, सतलज नदी में भारत की कुल लंबाई कितनी है? सतलज नदी की भारत में कुल लंबाई 1050 किलोमीटर है। घाघरा नदी कहाँ से निकलती है? तो घाघरा नदी का जो उद्गम स्थल है शिवलिंग के पास मालवा पंख से निकलती है। घाघर नदी को अन्य नाम से जाना जाता है। तो घाघर नदी को अन्य नाम पौराणिक सरस्वती के नाम से भी जाना जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे गंगा नदी तंत्र। ये हिमालय से तीन प्रमुख नदियों के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। हिमालय से निकलने गंगा नदी को उद्गम स्थल कहाँ है? गंगा नदी का उद्गम स्थल की बात करें तो गोमुख को हिम नदी से निकलती है। भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? तो ये भी गोमुख से ही निकलती है। भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए, गोमुख से।
किन दो नदियों के संगम के बाद गंगा नदी देवप्रयाग कहलाती है? तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा भागीरथी और अलकनंदा के मिलने से गंगा को देवप्रयाग के नाम से जाना जाता है। भारत का सबसे बड़ा नदा, नदी बेसिन का नाम क्या है? तो गंगा नदी बेसिन जो है भारत का सबसे बड़ा नदी बेसिन है। अगर गंगा की लंबाई की बात की जाए तो गंगा की नदी की लंबाई कितनी है? तो 2525 किलोमीटर है। यहाँ पर 10 लिखा हुआ है, 2525 किलोमीटर है। आप लोग अप, अप टू डेट कर लीजिएगा। भारत की बृहत नदी का क्या नाम है? तो गंगा। भारत की बृहत नदी का नाम है गंगा, क्योंकि इसकी लंबाई भारत में सर्वाधिक है। गंगा नदी को बांग्लादेश में अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो भारत की जो गंगा है वो बांग्लादेश में पद्मा के नाम से भी जाना जाता है। सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन है? तो सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियों का नाम गंगा और ब्रह्मपुत्र है। सुंदरबन डेल्टा भारत तथा बांग्लादेश में स्थित विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है। इसका निर्माण गंगा, ब्रह्मपुत्र तथा मेघना नदियों के द्वारा हुआ है। इसका लगभग दो बाई तीन भाग बांग्लादेश तथा शेष भाग भारत के पश्चिम बंगाल में पड़ता है। मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है? तो ही मंदाकिनी नदी जो है अलकनंदा किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? तो बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर जो है अलकनंदा के तट पर स्थित है। गंगा नदी एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम स्थल मैदानी भागों में होता है, तो गोमती नदी है। गंगा ब्रह्मपुत्र द्वारा निर्मित विश्व की सबसे बड़ी डेल्टा का नाम क्या है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र द्वारा निर्मित सबसे बड़ी विश्व की सबसे बड़ी डेल्टा जो है सुंदरबन डेल्टा है। यमुना नदी कहाँ से निकलती है? तो यमुना नदी यमुनोत्री हिमनद से निकलती है। भारत में कौन सी नदी को खुला नाला भी कहा जाता है? तो आप लोगों सभी को पता होगा यमुना नदी को जो है खुला नाला कहा जाता है। यमुना नदी कितनी लंबी है? यमुना नदी की लंबाई तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर है। यमुना नदी गंगा के किस स्थान पर मिलती है? तो गंगा यमुना नदी जो है इलाहाबाद में मिलती है। गंगा यमुना सरस्वती का मिलन जो होता है प्रयागराज इलाहाबाद में होती है। आइए हम लोग किस नदी को प्रारंभ में अरुणा नदी के नाम से जाना जाता है? तो कोसी नदी को। कोसी नदी को प्रारंभ में अरुणा नदी के नाम से जाना जाता है। बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं? तो बंगाल का शोक जो है दामोदर नदी को जाना जाता है। अरावली पर्वत श्रृंखला किस नदी प्रणाली से द्विविभाजित होती है? चंबल और साबरमती से अरावली पर्वत श्रृंखला दो बराबर भागों में बट जाती है। किस नदी का बिहार का शोक कहा जाता है? किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो कोसी नदी को। कौन सा नदी अपना रास्ता बदलते रहने के लिए प्रसिद्ध है? तो कोसी नदी जो है अपने रास्ते बदलने के लिए मार्ग बदलने वाली नदियों में से प्रसिद्ध है। चंबल नदी की लंबाई कितनी है? चंबल नदी की लंबाई की बात की जाए तो 960 किलोमीटर है। नर्मदा घाटी उदाहरण है। नर्मदा घाटी जो उदाहरण है, भ्रंश घाटी का उदाहरण है। आइए हम लोग आगे देखते हैं। अब नदी तंत्र दिया हुआ है। पहले हम लोग सिंधु में देखेंगे नदियां, उनके उद्गम स्थल और प्रमुख क्षेत्र, कहाँ तक उसका उनका कहाँ कहाँ से वो विस्तार है और उनकी लंबाई के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट लंबाई के बारे में जानेंगे। सिंधु घाटी की लंबाई की अगर बात की जाए, सिंधु घाटी, पहले हम सिंधु नदी तंत्र के बारे में देखेंगे। इसका उद्गम स्थल हम लोग पढ़ चुके हैं। तिब्बत के मानसरोवर के निकट इक्यावन सौ अस्सी मीटर की ऊंचाई से इसका उद्गम होता है। ये इसका विस्तार की बात की जाए, लद्दाख, बलूचिस्तान, जम्मू और कश्मीर एवं पाकिस्तान में होता है। इसकी कुल लंबाई जो है उनतीस सौ किलोमीटर है और इसकी भारत में लंबाई ग्यारह सौ चौदह किलोमीटर है। अब सतलज नदी की बात की जाए तो सतलज नदी का जो उद्गम स्थल है मानसरोवर झील के निकट 500 मीटर की ऊंचाई से राकस ताल से हुई है। तिब्बत कुल्लू घाटी, हिमाचल प्रदेश, शिवलिक पर्वतमाला, पंजाब के मैदानी भाग में इसका विस्तार है। इसकी कुल लंबाई की बात की जाए तो 1500 किलोमीटर है, जबकि भारत में इसकी लंबाई 1050 किलोमीटर है। झेलम नदी, जिसे विशिष्टा के नाम से भी जाना जाता है, वितिस्ता के नाम से जाना जाता है। कश्मीर, इसका उद्गम स्थल जो है कश्मीर में शेषनाग झील से होता है और जम्मू कश्मीर से बुल्लर झील में मिल मिलकर पिंडदान खान तथा बेहरा में मिल इसका विस्तार है। इसकी कुल लंबाई 724 किलोमीटर है तथा भारत में इसकी लंबाई 400 किलोमीटर है।
चिनाब नदी, चिनाब नदी लाहौल में बारालाचा दर्रे के विपरीत दिशा में उनचास सौ मीटर की ऊंचाई से चंद्र और भागा नामक दो नदियों के रूप में उद्गम। इस चंबा जो है हिमाचल प्रदेश पाकिस्तान में इसका विस्तार है और 1180 किलोमीटर इसका भारत में लंबाई है। रावी नदी की बात की जाए तो रावी नदी जो है कांगड़ा जिले हिमाचल प्रदेश में हिमालय के रोहतांग दर्रे के निकट से इसका उद्गम स्थल है और इसकी विस्तार जो है हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान तक है। इसकी कुल लंबाई 725 किलोमीटर है। अब है ब्यास नदी, तो ब्यास नदी का जो उद्गम स्थल है रोहतांग दर्रे के निकट 4330 मीटर की ऊंचाई से होता है। इसकी विस्तार की बात की जाए तो शिवलिक पहाड़ी होशियारपुर, पंजाब तथा पाकिस्तान में इसका विस्तार देखने को मिलता है और इसकी कुल लंबाई 470 किलोमीटर है। अब हम लोग पढ़ेंगे सिंधु घाटी नदी तंत्र समाप्त हो गया। अब हम लोग गंगा नदी तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। तो गंगा नदी की बात की जाए तो गंगा नदी का उद्गम स्थल जो है केदारनाथ चोटी के उत्तर गोमुख नामक स्थान से छियासठ सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित हिमानी से होता है। उत्तर प्रदेश, इसका विस्तार उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल में इसका विस्तार है। इसकी कुल लंबाई की बात की जाए तो 2525 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। अब यमुना नदी की बात की जाए, यमुना नदी जो है बंदरपूंछ के पश्चिम ढाल पर स्थित हिमानी जमुनोत्री के गर्म सोते से हुई है। इसकी विस्तार उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में है। इसकी कुल लंबाई की बात की जाए तो 1376 किलोमीटर है। रामगंगा नदी, रामगंगा नदी इसका उद्गम स्थल नैनीताल के निकट से होता है। इसका विस्तार उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में है। गोमती नदी पीलीभीत जनपद से इसका उद्गम स्थल होता है और ये उत्तर प्रदेश में बहती है। घाघर नदी, जिसे सरयू के नदी के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी उद्गम स्थल तिब्बत के मानसरोवर के पास भाराचू नगर हिमनद से राकस ताल से हुआ है। इसका विस्तार नेपाल में मांचू तथा करनाली के नाम से तथा उत्तर प्रदेश में सरयू या घाघर के नाम से प्रचलित है। इसकी कुल लंबाई 1080 किलोमीटर है। शारदा नदी तिब्बत के सीमांत पूर्व पूर्वोत्तर कुमायूं के निकट मिलाप हिमनद से हुआ है। इसकी विस्तार जो है उत्तराखंड में काली, काली गंगा तथा चोका नदी के नाम से जाना जाता है। गंडक नदी तिब्बत नेपाल सीमा पर धौलागिरी पर्वत श्रेणी से इसका उद्गम स्थल हुआ है और इसका विस्तार नेपाल में शालिग्राम नाम से उत्तर प्रदेश बिहार की सीमा रेखा तथा बिहार की मैदानी क्षेत्र में इसका विस्तार है। अब है राप्ती नदी।
राप्ती नदी जो है रूप मकोट नेपाल में इसका उद्गम स्थल है। उत्तरी पूर्वी उत्तर प्रदेश में इसका विस्तार है। कोसी नदी प्रारंभिक प्रवाह सात धाराओं से मुख्य धारा अरुण नाम से माउंट एवरेस्ट के पास गोसाई थान से अन्य धाराएं मिलान मिलामची, भोटिया, सप्तकोसी, तांबा, लिखू, दुग्ध तथा तंबूर मैदानी क्षेत्र बिहार उत्तरी पूर्वी भाग में इसका विस्तार है। चंबल नदी की बात की जाए तो चंबल नदी जो है मध्य प्रदेश में मऊ के निकट विंध्य पर्वतमाला के जनपाव पहाड़ी से इसका उद्गम स्थल हुआ है। इसकी विस्तार मध्य प्रदेश के धार, उज्जैन, रतलाम तथा मंदसौर जनपद एवं मुरन मुरैना जनपद की उत्तरी सीमा राजस्थान में कोटा, बूंदी, धौलावीरा जनपद में हुई है। बेतवा नदी, तो बेतवा नदी का जो उद्गम स्थल है रायसेन जनपद मध्य प्रदेश में कुबड़ा गांव के निकट विंध्य पर्वतमाला से इसका उद्गम स्थल हुई है और ये मुख्य रूप से भोपाल में बहती है, यानी मध्य प्रदेश में। केन नदी, केन नदी का जो है उद्गम स्थल सतना जनपद मध्य प्रदेश के कैमूर पहाड़ियां से हुई है और यह मध्य प्रदेश और दक्षिण उत्तर प्रदेश की बहती है। तमसा नदी जिसे दक्षिणी टोंक यानी कैमूर के पहाड़ी से तमसुकांड नामक जलाशय से इसका उद्गम स्थल हुआ है। ये मध्य प्रदेश एवं बिहार के कुछ भाग में बहती है। सोन नदी जो स्वर्ण नदी के नाम से जाना जाता है, जो अमरकंटक की पहाड़ी में सोनभद्र से इसका उद्गम स्थल हुआ है, जिसका विस्तार मध्य प्रदेश के सीधी तथा रीवा जनपद एवं बिहार के पलामू, औरंगाबाद तथा भोजपुर जनपद में मिलती है। दामोदर नदी, दामोदर जो है पलामू झारखंड में इसका उद्गम स्थल है। झारखंड एवं पश्चिम बंगाल में इसका विस्तार देखने को मिलता है। अब ब्रह्मपुत्र है, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र जो है मानसरोवर झील के निकट कैलाश पर्वत इक्यावन सौ पचास मीटर की ऊंचाई से इसका उद्गम स्थल हुआ है मानसरोवर झील से। ये लद्दाख के सापू नदी के नाम से, असम में ध्यांग नाम से, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग नाम से, असम की ब्रह्मपुत्र नाम से, बांग्लादेश में मेघना के नाम से ब्रह्मपुत्र को जाना जाता है। याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। गोदावरी, गोदावरी नदी जो है वृद्ध गंगा के नाम से या दक्षिणी गंगा के नाम से भी जाना जाता है, जो नासिक महाराष्ट्र के दक्षिण पश्चिम में स्थित त्रम्बयम गांव के पहाड़ी पर स्थित है। महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश बिल झील से होकर बहती हुई महाराष्ट्र पठार, तेलंगाना पठार तथा पोलराव पास purvi ghat में इसका। अब है कृष्णा नदी। कृष्णा नदी महाबलेश्वर के पास पश्चिम घाट में तेरह सौ सैंतीस मीटर की ऊंचाई से इसका उद्गम स्थल हुआ है। सोलापुर, रायपुर, दोआब, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश में इसका विस्तार देखने को मिलता है। तुंगभद्रा, तुंगभद्रा नदियों से मिलकर बनी तुंग पश्चिम घाट की गंगामूल चोटी से तथा भुद्र काडूर जनपद से हुआ है। यह तुंगभद्रा जो है मुख्य रूप से कर्नाटक राज्य में बहती है। कावेरी नदी, कर्ना कावेरी नदी जो है कर्नाटक राज्य में ब्रह्मगिरी पहाड़ियों में कुर्ग जिले से इसका उद्गम स्थल हुआ है। कर्नाटक, तमिलनाडु तथा केरल इसका विस्तार है। पेन्नार नदी जो कि चेना केशव पहाड़ी से इसका उद्गम स्थल हुआ है, जो कि कर्नाटक में है। इसका विस्तार कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में स्थित है। नर्मदा नदी, नर्मदा नदी जो है, नर्मदा नदी मेकल सूता या सकड़ी या रेवा नामोदास सोमा देवी नदी जो कि मध्य प्रदेश में अमरकंटक पहाड़ियों से इसका उद्गम स्थल होता है। इसका विस्तार मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में देखने को मिल जाएगा। ताप्ती नदी, ताप्ती नदी जो है मध्य प्रदेश के बैतूल जनपद मूल नगर के पास इसकी उद्गम स्थल है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में भी इसका विस्तार है। महानदी, महानदी की बात की जाए तो छत्तीसगढ़ में रायपुर जनपद के सिहावा के सिहावा से इसका उद्गम स्थल है। छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, महाराष्ट्र में इसका विस्तार है। साबरमती नदी, साबरमती नदी अरावली पर्वतमाला राजस्थान से इसका उद्गम स्थल होता है। इसका विस्तार राजस्थान और गुजरात में है। माही नदी, माही नदी जो है विंध्य पर्वतमाला मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान एवं गुजरात में इसका विस्तार है। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से निकलती है? ब्रह्मपुत्र नदी जो है मानसरोवर झील के पास चीमायुंगदुंग हिमनद से निकलती है। ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? तो ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है। एशिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली किस नदी में है? तो एशिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप जो है माजुली, जो ब्रह्मपुत्र नदी पर बनी है, जो कि असम राज्य में है। भारत में यरलुंग जंगबो नदी किस नाम से जाना जाता है? ब्रह्मपुत्र को। ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र है तिब्बत, बांग्लादेश और भारत में। ब्रह्मपुत्र नदी भारत के मैदानी भाग में किस नाम से प्रवेश करती है? तो यह है दिहांग नाम से।
ब्रह्मपुत्र नदी हिमालय के किस सीमा पर है? तो हिमालय के पूर्वी सीमा पर है। भारत के किस नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा पुल बनाया गया है? तो चिनाब नदी पर बनाया जा रहा है। मेघना नदी किन नदियों की सम्मिलित धारा है? गंगा और ब्रह्मपुत्रा की सम्मिलित धारा को मेघना नदी के नाम से जाना जाता है। मानस नदी किस नदी की उपनदी है? ब्रह्मपुत्रा की। हंगड़ी किसकी सहायक नदी? हंगड़ी तुंगभद्रा की। कपिला किसकी सहायक नदी है? ब्रह्मपुत्र नदी की। तो ये कपिला नदी ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। कामरूप नगर इसी नदी पर अवस्थित है। तो इस तरह से हमारा इसका PART-1 खत्म हो चुका है भारत की नदियों का। अब इसका प्रायद्वीपीय भारत की नदियों के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। अभी के लिए बस इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और इस पर यूपी लेखापाल की जो है प्रीवियस ईयर सोल्व पेपर भी कराया जा रहा है। तो चलिए हम लोग आज के लिए बस इतना ही। जय।